भारत में एक ऐसी जगह है, जहां पर अगर आप चले गए, तो आपको लगेगा कि आप समय में तीन-चार हजार साल पहले चले गए हैं। करनाटक के मतुर गाव की गलियों से जब आप गुजरेंगे तो आपको हर दूसरे घर में वेद मंत्रों की आवाज सुनाई देगी। गली में खेलते हुए बच्चे जहां आपको धोती और शिखा में दिखेंगे, वहीं पडोसी एक दूसरे से संस्कृत में बात करते हुए तुंगा नदी के तट पर बसे मतुर गाव में आपको पेड के नीचे गुरू और शिश्यों की गुरुकुल परमपरा भी देखने को मिल जाएगी। इस गाव ने अकेले करनाटक को 30 से भी ज्यादा संस्कृत के प्रोफेसर दिये है। और कई शहरों के बच्चे यहां प कोई होटल है, ना रेस्टरेंट, ना कोई गेस्ट हाउस। यहां के लोग वैदिक काल की ही तरह अतिथियों के रहने का प्रबंध अपने घर पर ही करते हैं। देखने और सुनने से लग रहा होगा कि यह गाव आधुनिक प्रगती से कितना दूर है, लेकिन इसके विपरी जहां इस गाव में इंटरनेट के साथ साथ 21 सदी की सारी सुविधाएं उपलब्ध हैं। वहीं आध्यात्मिक भारत की महक भी। जय सनातन, धर्म जय श्री राम।